नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। दोस्तों, आज की कहानी एक ऐसी लड़की की है जो अपने पति से मिलने दिल्ली जाती है और वो ट्रेन में बिना टिकट के ही चढ़ जाती है। फिर उसके साथ क्या-क्या होता है,
चलिए अब कहानी सुनते हैं। दोस्तों प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम खुशी है, मेरी उम्र 26 साल की है और मैं जोधपुर की रहने वाली हूँ।
मैं दिखने में ठीक ठाक हूँ, मेरा रंग काफ़ी गोरा है, पर मेरा फिगर गदराया हुआ है। जो भी मुझे देखता है तो देखते ही रहता है। मैं एक शादीशुदा महिला हूँ और मेरे दो बच्चे हैं, जिनमें से एक लड़का पाँच साल का है और बेटी सात साल की है। दोस्तों, आज जो कहानी आप सुनने जा रहे हैं ये मेरी जीवन की ऐसी कहानी है जिसको मैं भूलना चाहती हूँ पर भूल नहीं पाती हूँ। आखिर उस रात ट्रेन में मेरे साथ ऐसा क्या हुआ था जिसको मैं भूल नहीं पा रही हूँ। चलिए आपको मैं सुनाती हूँ उस रात ट्रेन में क्या हुआ था। ये सुनकर आपको भी मजा आएगा और मेरे ऊपर तरस भी।
ये घटना आज से पाँच साल पहले की है, जब मेरे पति जो कि दिल्ली में जॉब करते हैं, उनकी तबीयत खराब हो गई थी। तब मेरा बेटा दो साल का था और बेटी चार साल की थी। मेरे पति को अचानक से काम के दौरान ही हार्ट अटैक आ गया था। जब वो अस्पताल में भर्ती हुए तब मेरे पास कॉल आया। तब मुझे कुछ भी नहीं समझ में आया कि मैं क्या करूं। तो मैंने जल्दी जल्दी में सामान बांधा और अपने बच्चों को लेकर सीधा स्टेशन की ओर चली गई।
गर्मी का टाइम था और आप सभी जानते हैं कि गर्मी के समय तुरंत ही जनरल डब्बे की टिकट लेना भी कितना मुश्किल होता है। मैं बहुत देर से लाइन में लगी थी कि मुझे टिकट मिल जाए, पर ट्रेन का टाइम हो चुका था। तो मैंने सोचा कि अब बिना टिकट के ही मुझे सफ़र करना पड़ेगा। तो मैंने अपने बच्चों से झूठ कहा कि हमें टिकट मिल गई है और हम सीधा ट्रेन में चढ़ गए। स्लीपर डब्बे में जाकर मैंने बड़े दिमाग के साथ अपना सारा सामान एक सीट पर रख दिया।
पर मुझे ये पता था कि जिसकी ये सीट होगी वो अपनी सीट तो ले ही लेगा, पर तब भी मैं उस सीट से नहीं हिली। मुझे डर भी लग रहा था और जी भी घबरा रहा था, पर मैं हिम्मत नहीं हार रही थी। उस दिन शायद मेरी किस्मत ही थी कि कोई नहीं आया था उस सीट पर। फिर रात के एक बजे की बात है, टीसी वहां सबकी टिकट चेक कर रहा था और मुझे इस बात का जरा भी ध्यान नहीं था कि मैं पकड़ी जा सकती हूँ,
क्योंकि मेरे पास आधार कार्ड भी नहीं था और होता भी तो क्या कौन सा वो सीट मेरे नाम पर थी। टीसी मेरे पास आया, वो करीब करीब तीस साल का था, देखने में बहुत ही खूबसूरत था। मेरे पास आके उसने मुझसे टिकट के लिए पूछा तो मैंने कहा सर मेरे पास कोई टिकट नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं टिकट नहीं ले सकती थी, पर सब कुछ इतना जल्दी में हुआ
कि मैं टिकट नहीं ले पाई। फिर मुझे यही रास्ता सही लगा और मैं बिना टिकट ही ट्रेन में बैठ गई। उतने में उसने मुझसे कहा, मैडम देखिए इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि जो मेरी ड्यूटी है वो तो मुझे करनी ही पड़ेगी। आपको टिकट देना ही होगा, नहीं तो हर्जाना भरना पड़ेगा। यदि आप वो भी नहीं कर सकती तो मैं आपको अगले किसी भी स्टेशन में उतार दूंगा।
मैंने उससे बहुत मिन्नतें की वो ऐसा न करे और मुझे माफ़ कर दे। मैंने उससे सारी बातें बता चुकी थी कि मैं दिल्ली क्यों जा रही हूँ, पर उन्हें कोई ज़्यादा फ़र्क ही नहीं पड़ा था। तो उन्होंने मुझसे कहा कि अकेले में आइए, तो मैं दरवाजे के पास गई। मेरे बच्चे सो रहे थे, इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई। फिर उन्होंने मुझसे कहा कि एक रास्ता है, तो मैंने पूछा बताइए क्या रास्ता है, मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ। तब वो बोला देखो आप कितनी सुंदर हो, कितनी जवान हो, क्यों परेशान हो रही हो, तुम एक काम कर दो। मैं समझ गई थी कि वो कौन सा काम करने को बोल रहा है। मैंने बोला कि जो काम आप बोल रहे हैं वो काम यहाँ कैसे हो सकता है।
पर मैं डर भी बहुत रही थी। अब मेरे सामने मजबूरी थी। तभी वो बोला कि तुम चलो यहाँ सब कुछ हो जाएगा। तो मैं थोड़ी देर के लिए शांत रही। टीसी बोला कि जल्दी बताओ नहीं तो अगले स्टेशन पर उतर जाना। पर मैं जल्दी में कोई फैसला नहीं ले पा रही थी। टीसी को भी जल्दी थी, एक तो वो बेचैन हो रहा था और उससे भी कई डिब्बों में टिकट चेक करनी थी। तो मैंने बोला ठीक है, पर थोड़ा जल्दी कर लेना, बच्चे अकेले हैं। तो मैंने अपनी बेटी से कहा कि तुम दोनों आराम से सो जाओ, मैं कुछ देर में आती हूँ। अब मैं उनसे ये तो नहीं कह सकती थी कि मैं गलत काम करने जा रही हूँ। फिर वो मुझे डब्बे के टॉयलेट में ले गया और वहाँ उसने मुझे किस करना चालू कर दिया। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। मैं उसको बोली कि जल्दी से कर लो जो भी करना है। तो वो बोला कि इतनी भी जल्दी नहीं करूँगा कि मजा ही ना आए। मुझे बहुत ही गुस्सा आ रहा था, पर मैं मजबूर थी, मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था। फिर भी ना चाहते हुए भी मुझे उसका साथ देना था।
वो कुत्ते की तरह जोर जोर से दूध को पीने लगा। कुछ देर बाद मुझे भी अच्छा लगने लगा, क्योंकि मुझे अपने पति के पास सोए बहुत टाइम हो गया था, तो आग मेरे अंदर भी थी। फिर कुछ देर दूध पीने के बाद उसने लॉलीपॉप दिखाया, जिसको देख के मेरे हवा टाइट हो गई थी। आप समझ ही गए होंगे मेरी हवा टाइट क्यों हुई, पर मन ही मन में मुझे मज़ा आ रहा था और मैं अपनी सारी दिक्कत और सारी मुसीबत भूल चुकी थी। तभी मैं उसको बोली कि अब जल्दी से कर लो, कभी बच्चे जाग जाए। वो बोला कि ठीक है, अभी देता हूँ तुझे जन्नत का मज़ा। फिर उसने दस मिनट तक मुझे जन्नत का मज़ा दिया। मुझे वो इस काम में गुरु लग रहा था, क्योंकि वो इतनी कम जगह मैं भी ऐसे कर रहा था जिसे हम रूम के अंदर हो। फिर हम दोनों दस मिनट के बाद एक दूसरे से अलग हो गए। वो अपने कपड़े सही करके बोला कि मज़ा आया कि नहीं तुझे। मैंने बोला कि मज़ा तो आएगा ही जब इतने अच्छे से किया है। फिर वो बोला कि अब तुम आराम से सीट पर लेट के जाओ, कोई तुम्हें कुछ नहीं बोलेगा। फिर मैंने भी अपने कपड़े अच्छे से सही किए और अपनी सीट पर जाके लेट गई। वो सीट जिसको पाने के लिए मुझे ये सब करना पड़ा, मुझे उसके साथ करने में मज़ा भी बहुत आया और ख़ुद पर गुस्सा भी बहुत आ रहा था। मैं सीट पर लेट के सोच रही थी कि अब सारी दिक्कतें दूर हो चुकी है, अब कोई परेशानी नहीं होने वाली है, कोई भी आके सीट के लिए नहीं बोलेगा। पर मुझे क्या पता था।
कि दूसरा टीसी भी आएगा। जब मैं सोने लगी उस वक्त दो बजे रहे थे और तभी दूसरा टीसी आ गया और मुझे से टिकट मांगने लगा। मैं तो एकदम से डर गई थी। जब मैंने उसे पूरी राम कथा सुनाई तो उसने भी मुझसे कहा कि मेरे साथ भी वही करो जो उसके साथ किया है, फिर तुम्हें दिल्ली तक कोई दिक्कत नहीं होगी। मुझे ये सब बहुत ख़राब लग रहा था कि मैं ये सब कर रही हूँ और मेरी परेशानी से किसी को कोई भी मतलब नहीं है। मेरी आंखों में आंसू आ गए, पर मैं कुछ भी नहीं कर सकती थी। उसने भी मुझे दूसरे डब्बे में ले जाकर मेरे साथ वो ही किया जो पहले वाले ने किया था, पर इस बार मुझे कोई दिक्कत नहीं होनी थी क्योंकि लॉलीपॉप पहले जैसा नहीं था। पर वो नशे में था और मुझ पर भूखे कुत्ते की तरह टूट पड़ा। उसके ऐसा करने से मैं गिरते गिरते बची। मुझे उसके साथ कोई मज़ा नहीं आया। उसने पाँच मिनट में ही फ्री कर दिया। फिर पहले की तरह मैंने अपने कपड़े सही किए और अपनी उस सीट पर जाके लेट गई जिसके लिए मुझे दो बार ये सब करना पड़ा। लेकिन डर भी लग रहा था कि अब कोई और आके ना बोल दे। अब मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं बची थी, पर भगवान का शुक्र रहा फिर मेरे पास कोई नहीं आया। सुबह के टाइम में दिल्ली पहुंची और जैसे तैसे अपने पति के पास पहुंची। उनका इलाज एम्स हॉस्पिटल में हो रहा था। मैं उनसे कोई भी चीज़ नहीं बता पाई थी क्योंकि ये घटना कोई बताने वाली नहीं थी। तो दोस्तों ये थे उस लड़की की घटना जिसको वो भूले तो भी नहीं भूल पाती है। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी सुन के जन्नत का मज़ा आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर मिलते हैं दूसरे कहानी के साथ। बाय।